बुच्रातना एटीएस ना डिवाईस पी भावेश रोशियानी बात मिने आधारे ताजितर्मा एटीएस अने खोस्ट कार्णी टुकडिये का वायत हाथ धरीने कच्छना जखोपासे आवेला दरिया माती बस्तों ने 20 करोड रुप्यानी कीमत नू 56 किलो हेरोईन ड्रक्स च अप्लाई करवाना आथा एचंसी ओए जोई ने आरोप्योए ड्रक्स ना पैकेट दरिया मा नाकवानों और भागी चवानों प्रयास कर्यों होवा नी गोली बार करवामा आवियो तो जेमां त्रोण जडला पाकिस्तानी घवाया हाता चे पई की बे रिकवर थाईजता को लाट माशी मारों ने आजे भूज नी एंडीपेस कोट मां चवुत दिवसना रिमाननी मांग साते एटीएज वारा रजू करवामा आवता कोटे नव दिवसना रिमान मंचुल कर्याश आरोपियों नी अंदावाद एटीएज का चेरिये लाइज जय ड्रग्स मोकल नार मुस्तफा ना नेटवर्क सहित स्थानी के मालनी डिलेवरी लिवा आवनार शक्स नू नाम ओका वमाऊश जैसे कि एटीएज गुजरात को 23rd अप्रिल को एक इंटेलिजेंस मिली कि पाकिस्तान की ओर्षे कनाची मंदर से बारत देश के अंदर बारतिया जड़ रासी से कुछ लोग जो की कांट्राबैंड हेरोइन ड्रक्ट लेकर के हिंदुस्तान की जड़ सिमा से आ रहे हैं इस इटीएजेंस के बैस पर हमारे गुजरात एटीएज के अफसरों ने इंडियन कोशगार्ट के अफसरों से कॉलबरेसन करके इनके साथ जबकि जिस तैकिकात पर ये इंटेलिजेंस मिली थी वहाँ पर हमारे एटीएज और कोशगार्ट के अफसरों वहाँ पर मदद रही है जो कि मिड़ शी के अंदर गए और वहाँ पर जबकि भारतिय जड़ रासी के साथ नौटिकल माइल अंदर ये लोग आ चुके से इन पाकिस्टानी बॉट जो कि जिसका रजिस्टर नमबर था और इसका नाम था अलहाजी 18296 बी एच इसका रजिस्टर नमबर है इस रजिस्टर नमबर वाली बॉट के जरी है ये लोग कांट्राबेंड हेरोईन भारतिय जड़ सीमा में लाकर के अंदर आये से जबकि इंडियन कोशगार्ड ने इनको वान किया अपनी इंडियन कोशगार्ड की बॉट और साथ है अपने ATS के अफसर को देखे इन लोगों ने बागने की कोशिश की वापिस पाकिस्टान मियान जो कि इस अलहजी बॉट का जो टंडेल है जिसका नाम है घुलाम उमर कच्छी वह इंजड भी हुआ इनको भी स्ट्रीवल उस्टिल में अंडर ट्रीटमेंट है और इनके सिवा आज जो आठ पाकिस्टान ही पकड़े गये से कोशगार्ड ने 24th और 25th April को midnight इनको जब सी से बाहर यहां पर जखू पॉट के उपर लाया गया तब इनको ATS के हवाले किया आप्टर जेट पूरी पंचनामा की प्रोसेजर करके ATS गुजरात ने इन लोगों की अगेंश में 26th April को एक गुनादर्ज किया ATS पॉलिस्टरसन में और आप्टर जेट इन सभी नव पाकिस्टानी जो की कॉंट्राबेड हरें लेकर कहते इनको अरेश किया अरेश होने वाले में एहमद अली नूर्मामद छेट, अकबर अली इसा कच्छी, शाहिद उमर कच्छी, मुसा उमर कच्छी, वासी ओस्मान गनी कच्छी मानेक, शहजाद फकिर मुहमद नारेजा, आभी सिदिक कच्छी लाडग, मुहमद अन्वर, मुहमद उस्मान, शिं मार्ठ को अरश किया और जो एक कच्छी जो टंडेल है इनको अभी अंडर ट्रीटमेंट है और आज इन सब को हमारे एंडीपे स्पीसिल कौर्ट में इनकी पैसगी की गई वहां पर एटियस गुज्रात की और से प्रोसेक्यूशन की और से हमारी रिमांड की मांग थी और रि स्टेट में कहां पर यह माल को डिस्ट्रिबूट करना था या इनके यह माल के लिवरी लाने वाले और कौन लोग है जिन लोगों ने माल मंग वह इनका फैनेंसिल एक कौन कर रहा है वह भी एका इनिश्टिकरेशन का विसे है इसके साथ साथ इनके साथ इंटरनेशनल जो अरग माफिया और जो एंटी टेरिस्ट जो लोग है वो उन लोगों का कनेक्शन इन केरियर इजर्जेंसी और केरियर जर्जेंस के साथ साथ जिन लोगों ने वहां से माल बेज़ इनके साथ क्या है यह सभी इनिश्टिकरेशन का विसे है इसी तोर पर आज हमने स्पेसिल 10 applies हमने मां की और कोड के सामने हमने यहीं रखा कि जव यह लोग नौ पाकिसानी जब इनोगों को हमने अरश्ट किया है तो इनके पास से पाकिसानी करन्सी कि अठाराजाच चैसो की करंसिंसी नोट दो मूबाइल फोन और इन सभी पाकिस्टानी जो लोगे इनके आइडेंटिक आड़ भी एटीएस गुज़ात ने मरमत किये हैं एसेले सिनिटिक इन्दरण के इन के अंदर हमी यह भी देखना एकी यह जो लहज़ नाम की बौट ए उस बौट का मालिक कौन है यह माल इंटलिजिजन के बेश पर साथ दिल्ली की और जाने वाला था या इनके साथ गुज़ात के साथ साथ गुज़ात केरी के साथ अपने देश के कौन से राजे के अंदर ये माल जाना था और कोई माल ऐसा किस प्रकार शेया बेजा गया है कैसी एजन्सिया इंटरनेसल जो ड्रग्स माफिया के साथ जुड हुए कौन से यह लोग इनके साथ जुड़े हुए यह सब हमारी आज कोट से हमारी धिक्वेस्ट थी और इसी ग्राउंड पर हमारी डिवान थी कि इनके मेरी मान मिले